नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूटीब चैनल पे आज के इस वीडियो में आप देखेंगे शांदर सा 1BH के फ्लाट वैसे तो इस वाले प्रॉपटी भी आपको 1BH के काफी सर ऑप्शन अवलाबल है लेकिस स्टार्टिंग प्राइस इस वीडियो में आपको बताऊंगा बड़ा कार्पीटी रहे वाला चाहिए यहापर तो वो भी आप्शन अवलाबल है 2BH के में आपको यहापर दो आप्शन मिल जाएगा 2BH के टैरस फ्लाट चाहिए वो भी आप्शन अवलाबल है 1000 स्क्वार फिट का रहेगा आपका 2BH के टैरस और दूसरा जो हमारे पास है वो आपको 900 स्क्वार फिट से रहेगा आपका 2BH के स्टाटिंग 1BH के यहापर आपको मिल जाएगा 665 स्क्वार फिट से लेके 680 स्क्वार फिट तक आपको मिल जाएगा जाद अतर जगह में आप देखते हो कि 1BHK का आपको 570-580 का स्टार्टिंग में आपको एरिया बता दाओ लेकिन यहाँ पर आपको मिल जाएगा 665, 652 स्कॉार फिट से आपका 1BHK का स्टार्टिंग रहेगा पूरा वीडियो का आप लोग देख लिजेए, डाउन पे में, डियमाई, वो सारी चीस इस वीडियो में मैं आपको बताँगा कौन सा सिटी है, क्या है, वो सारी चीस इस वीडियो में आपको क्लियर केंगे एक, दो, तीन, चार, चार, यहन के 8 फिट, 9 फिट, ऐसे में आपको प्रॉपर 9 फिट, लंबाई में आपको 14 फिट का स्पस मिल जाएगा डोर आप देख लिजे, यह है आपका में डोर आपका रहेगा और सिलिंग आप देख लिजे, कुछ इस तरकी के आपका बीरिफोल सा फॉल सिलिंग यहापर आपको बना कर दियेगा फिलाल तो यह color में रखा गया, अगर आप चाहते हूँ दूसरा color तो आपको यहाप दूसरा color भी दे दिया जाएगा सिंटर में आपका आ जाएगा आपका Joomar, इस तरफ एक आप फैन लगा दोगके इस तरफ आपका fan आ जागे यहाँ पर आपको दोनों ही तरफ आपको hook दिये गए चाहोता आप center में fan रखे दोनों तरफ एक छोटा छोटा जूमर रख सकते हो जैसे ही आप entry करोगे इस वाले वाल पर आपको मिल जाएगा आपका power point अगर आप यहाँ पर पाच्वे माले पर चट्वे माले पर लेंगे या फिर चौथे माले पर लेंगे तो फिर आपको पूरा आपको यहाँ से mountain view नजर आ जाएगा क्योंकि mountain view वाला property है road facing पर चाहिए आपको mountain view चाहिए वो भी option available है आसपास पर आप जितने भी building देखोगे यह जी प्लस तरी का है अल्ड़ी यह बन चुका है पास में बंगलो है यहाँ पर भी आगर आप नीचे देखोगे तो यह चोटे-चोटे plot है जहाँ पर बंगलो ही बनने वाला है तो आपका जो view है यह आपका block नहीं होगा क्योंकि दूर दूर तक आपको यहाँ पर बंगलो ही बंगलो दिखाई दे रहा होगा बाकी यह आपने देख लिया तीन फीट ऐसे में आपको मिल जाएगा लंबाई में यह साड़े नौप फिट का आसपस मिल जाएगा एक power point आपको यहाँ पर दिये गए है अब हम चलते है kitchen की तरफ इस तरफ है दोस्ता आपका kitchen अगर आप पैसेस में देखो गते आपका यह master bedroom वाला फ्लाट है उपर आप देख लिजे water tank के लिए आपको यहाँ पर जगा मिल जाता है और यहाँ पर आपको मिल जाता है आपका bathroom यह है दोस्तों आपका bathroom size आप देख लिजे जो है घिजर के लिए point आपको अंदर ही मिल जाता है master bedroom में हम बाद में जाएंगे सबसे पहले हम kitchen को cover कर लेते हैं यह है दोस्तों आपका kitchen का area जैसी आप kitchen में entry करोगे इस वाले corner पर आपको proper आपका double door वाला fridge आ जाएगा इतना space आपको यहाँ पर दिये गए है दोस्तों औ लंबाई में कम से खम एक दो तीन चार यहन के आट वीट नौव इट का असपस लंबाई में रहेगा और ऐसे में आपको चार फिट का असपस यूज करने के लिए मिलेगा platform छोड़के आपको चार फीट का इसपस यूज करने के लिए मिल जाते हैं और यह आप देख लीज जाते हैं यहाँ पर आपका कोट माला दोस्तों कुछ एक्ट्रा सामन वगरा रखना है कुछ केबिनेट वगरा बनाना है वह बना सकते हैं इस तरफ अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा वेंटिलेशन के लिए विंडो प्लस आपका बालकनी रहेगा साइज आप देख लिए छे फीट का असपस लंबाई में ऐसे में आपको दो फीट का असपस यूज करने के लिए मिलेगा एक पाउरपोइंट आपको यहाँ पर मिल जाएगा जो कि आप यूज कर सकते हो आपका वाशिं मशिन के लिए एक वाटर कनेक्शन और पाउरपोइंट आपको यहाँ पर मिल जाएगा बाहर का व्यू देख लिए इस तरफ का आपका डिफरेंट व्यू रहेगा तो इस तरफ अगर आप आओगे जैसे ही आप बेडरूम में इंट्री करोगे एक आपको बातरूम यहाँ पर मिल जाता है यह रहा यह दोस्त आपका second number वाला बातरूम size आप देख लिजे ऐसे में आपको 4 feet का असपास लंबाई में यह 1,2,3,4,5,6 feet का असपास लंबाई में यह 6 feet ऐसे में आपको 4 feet proper मिल जाता है उपर के तरह पर आपका shower इस तरफ आपका power point और back side में आपका window है fitting आपको possession के वक एगें दे दिया जाएगा इस तरफ अगर आप आऊगे इस तरफ आपको मिल जाएगा आपका bedroom जो की है आपका शांदर सा bedroom size कितना रहेगा इसका आप देख लिजे कम से कम यह 9 feet का असपास लंबाई में 1,5,5 feet का असपास और ऐसे में आपको proper 10 feet का असपास मिल जाएगा ऐसे में आपको proper 10 feet ऐसे में ó remove feet का आसपस मिल जाता है ceiling आप देख लिजे कुछ इस तरह के का आपको मिल जाता है ceiling square में आपको मिल जागे यांपर ceiling तो लाइं're pink color में रखा गया है और इस तरह अगर अगर देखो गये तो यहाँ पर आपको मिल जालेगा आपका बाल्कनी एक बर अपको बाल्कनी को दिखा देने के लिए यह रहा दोस्तों यह है आपका balcony जो की bedroom का बाहर आपको मिल जाता है, सभी में आपको यहाँ पर balcony मिल जाता है बाहर का view आप देख लिजे, पुछ इस तरी के आपको बाहर का view यहाँ पर मिल जाता है, तो आईए एक एक करके बात करने ते हैं, कितने price पर आपको यह वाला property मिल सकते हैं और कहाँ पर है, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा यह G-7 का यह building है दोस्तों और यह ready to move में नहीं है इसका आपको November, December का आसपास तक आपको position मिलेगा November, December तक आपको यहाँ पर position मिलेगा, G-7 का building है, station से एक किलिमेटर का आसपास distance में, slab पूरा complete हो चुका है, शरीफ एक ही slab इसका बाकी है, बाकी 7 slab हो चुका है, और brick वर भी 4 माले तक हो चुका है, बाकी जो 3 माला है वो आपका complete हो जाएगा एक से देड़ मैने में, तो आपको November, December तक builder का कहना है, ऐसे कि November, December तक आपको मिल जाएगा, project रहरा registered है, nationalized bank loan आप ले सकते हो, आप price कितना है, वो मैं आपको बता देते हो, सब सब पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा, जाधातर जगह में आप लोग 570, 560, 580 square feet का आपको मिल जाएगा, इसका उपर आपको कोई भी charges देना नहीं पड़ेगा, आप down payment कितना आएगा, 2 लाग का असपास आपका down payment आएगा, salary होना चाहिए कम से कम भी 25 से लेके 27,000 का असपास अगर आपका salary है, तो आप easily इस वाले railway station से, मातर एक किलिमीटर का distance में, walking पे भी आगर आप जाओगे तो 10 से 12 मिनिट का walking distance है बिल्कुल अभी ready करके आपको दे दिया जाएगा November, December तक तो property कैसे लगा, comment section में मुझे लिखके ज़रू बतना, अगर आपका budget है 16,000,000,000 तो भी हमारे पास available है, अगर आपका 19,000,000,000 में budget नहीं हो रहा है एक रेरा project में, 16,000,000,000 में आपको चाहिए, तो भी आप दियेगा number पे call कर सकते हो, हमारे पास काफी सरे option available है, जबी भी आप visit के लिए आएंगे, 45 property आप देख सकते हो, जबी भी आप आते हो visit के लिए, एक बार आप clear कर दिजे कि हमें township में देखना है, single building में देखना है, हमारे तो budget 16-17,000,000 का असपस है, तो वो range में हमें इस तरह दिखा दिजे, 2-4-5 property तो आपको दिखा दिया जाएगा, आप EMI कितना आएगा फ्लाइट का प्राइस थोड़ा से जाद है, तो EMI भी आपको कम से कम 15-16,000 का आसपस EMI आ सकते है, 15-20 साल के लिए आप इजिली bank loan ले सकते हो, nationalized bank loan available है, आप जीने नेरेल के बार में नहीं पता, special loan लोके लिए आप लोको उस वाले वीडियो को देखना चाहिए, बहुती दर्द वाला कहानी रहेगा उस वाले वीडियो का, तो बहुत जल्दी आ जाएगा, वो वांगि वाले वीडियो, थैंक्स वाचिंग, मैं मिलता किसी आप वीडियो में, तब तक लिए जैहिन, वंदे मातरम